अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुदस्सिर नज़र। WordPress के Chapter Twenty Six में आपको खुशामदीद कहता हूं और इस चैप्टर में हम बात करेंगे कमेंट्स के बारे में। आपने अक्सर देखा होगा WordPress के अगर आप किसी पोस्ट में जाएं, जैसे कि है वैली ऑफ डेथ, तो बिल्कुल वीडियो के नीचे आपके पास एक कमेंट बॉक्स शो हो रहा होता है जिसमें आप अपना नाम लिखते हैं, ईमेल एड्रेस लिखते हैं। अभी मेरे पास वो शो नहीं हो रहा है क्योंकि मैं यहाँ पे लॉग्ड इन हूँ, तो इसलिए मेरे पास यहाँ पे सिर्फ कैप्चा और जो कमेंट बॉक्स है जिसमें मैं कमेंट लिखूँगा वो डिस्प्ले हो रहा है। उसके बाद मैं ये तमाम फील्ड्स जो हैं वो कंप्लीट करने के बाद मैं यहाँ पे पोस्ट कमेंट करता हूँ, तो मेरे पास यहाँ पे ये जो कमेंट्स हैं वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाते हैं। जैसे कि आप लोगों के कमेंट्स जो हैं वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं, तो इन कमेंट्स को हम शो करवाएंगे हमारे इस टेम्पलेट में। आ, मेरे पास यहाँ पे फ़िलहाल कोई ऐसा फॉर्म मौजूद नहीं है। अगर मैं सिंगल पोस्ट में जाऊँ तो मेरे पास यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं जगह बिल्कुल खाली है, कोई पोस्ट कमेंट्स का ऑप्शन नहीं है। तो वो हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। इस पे हमें बहुत ज़्यादा कोड टाइप करना पड़ेगा जो कि हम बिल्कुल नहीं करने वाले। तो हम यहाँ से ये कोड जो है वो कहीं से कॉपी कर लेंगे और ये कोड जो है वो तकरीबन सेम ही होता है। तकरीबन जो फॉर्म है इसका वो तमाम WordPress के थीम्स में एक जैसा ही होता है। स्टाइलिंग डिफरेंट हो सकती है, स्टाइलिंग आप अपने हिसाब से जो है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। आ, तो सबसे पहला काम मैं जो करूँगा वो ये है कि मैं यहाँ पे एक फ़ाइल क्रिएट करूँगा कमेंट्स डॉट पी एच पी और उसके बाद जो हम कमेंट्स डिस्प्ले करवाएंगे यकीनन वो होगा हमारा single dot P H P page. और बिल्कुल यहाँ पे एंड if की स्टेटमेंट के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे डिव, यहाँ पे मैं इसको आईडी दूंगा डिव को कमेंट्स टेम्पलेट, ओके। और अब मैं यहाँ पे लिखूंगा पीएचपी और यहाँ पे लिखूंगा कमेंट्स टेम्पलेट और यहाँ पे मैं इसको क्लोज कर दूंगा इस तरीके से। और अब अगर मैं यहाँ पे आके रिफ़्रेश करूँ तो मेरे पास यहाँ पे एक एरर डिस्प्ले करवाएगा क्योंकि मेरे पास यहाँ पे कोई चीज़ भी मौजूद नहीं है। हमने कोई यहाँ पे डिस्प्ले नहीं करवाया। हमारे पास जो हमारा comments dot P H P file है वो बिल्कुल खाली है, बिल्कुल ब्लैंक है। तो हमें यहाँ पे इसको जो है वो फिल करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे हमारा जो ट्वेंटी इलेवन थीम है जो कि डिफ़ॉल्ट थीम होता है WordPress का, उसका जो कमेंट्स का कोड है वो यहाँ पे मैं कॉपी करूँगा। मैं यहाँ पे सिलेक्ट ऑल करूँगा इसको बंद कर देता हूँ और अब मैं यहाँ पे इस कमेंट में जाके ये कोड पेस्ट करके उसको सेव कर दूँगा। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे फिर दोबारा एरर आएगा क्योंकि हमने function dot P H P में इसको रजिस्टर नहीं करवाया हुआ। तो function dot P H P जो है मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ और इसका जो कमेंट का कोड है, जैसे कि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो, ये आप देख सकते हैं ट्वेंटी इलेवन कमेंट्स। मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ इसको और यहाँ तक मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। Single dot P H P है, उसमें हमने ये कोड लिखा हुआ है और उसके बाद मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, देखते हैं हमारे पास क्या डिस्प्ले आता है। अब आप देखते हैं कि हमारे पास जो कोड है वो हमने यहाँ पे लिखा और उसके बाद हमारे पास जो बॉक्स है वो डिस्प्ले होना शुरू हो गया। मैं यहाँ पे लॉग आउट करता हूँ इसको ताकि हमारे पास जो कंप्लीट फॉर्म है वो डिस्प्ले हो जाए। अब देखते हैं हमारे पास जो फॉर्म है वो डिस्प्ले हो रहा है, लेकिन हमें यहाँ पे कुछ स्टाइलिंग जो है वो अप्लाई करनी पड़ेगी। अगर आप यहाँ पे जाएँ, मैं यहाँ पे हवर करूँगा इसको, तो इसके ऊपर मुझे जो है वो एक स्टाइल अप्लाई करना पड़ेगा, जो कि स्टाइल मैंने कंटेंट के ऊपर अप्लाई किया हुआ है, बल्कि इस टिप के ऊपर अप्लाई किया हुआ है। ये तमाम चीज़ें मुझे चाहिए होंगी। मैं इसको कॉपी करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब देखते हैं हमारे पास जो स्टाइलिंग है वो थोड़ी सी हमें मेहनत करनी पड़ेगी इसके ऊपर। जो स्टाइलिंग है वो हम एडिट कर सकते हैं, आ, तो आप स्टाइलिंग जो है अपने हिसाब से इस पर अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे तमाम फील्ड्स फिल करूँगा, जैसे कि name, email, testing, post comment, post. अब आप देखते हैं हमारा जो कमेंट है वो यहाँ पे आ गया टेस्टिंग वन। अब हमारे पास जो हमारा अवतार है वो भी आ रहा है, जो नेम है वो भी आ रहा है, कब नेम पोस्ट किया वो भी आ रहा है, मॉडरेशन के लिए वेट कर किया जा रहा है। तो अगर हम यहाँ पे जो इसका एडमिन पैनल है डब्ल्यू पी एडमिन, वहाँ पे जाऊँ तो यकीन हमारे पास जो कमेंट है वो आ गया। आप देखते हैं कमेंट्स में एक कमेंट, अब देखते हैं टेस्टिंग का जो है वो ये आ गया। मैं इसको अप्रूव करता हूँ और उसके बाद व्यू पोस्ट करता हूँ तो मेरे पास ये कमेंट जो है वो डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। मज़ीद जो स्टाइलिंग है उसकी ज़रूरत है, आप स्टाइलिंग जो है उसके ऊपर अप्लाई कर दीजिएगा जो आपको चाहिए हो, क्योंकि हाँ ये जो है हम सी एस का कोर्स नहीं है, ये wordpress का कोर्स है, तो इसलिए मैं आपको बेसिक जो है टैग्स वो बता रहा हूँ ताकि आप ये सारी चीज़ें अपने थीम में डिस्प्ले करवा सकें। तो दुआ में याद रखिएगा, मिलेंगे इंशाअल्लाह अगले ट्यूटोरियल में। अल्लाह हाफिज़।